हलो फ्रेंड्स बेलकम टू एससी कोचिंग सेंटर दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे नंबर सिस्टेम के प्रेशने और ये सभी प्रेशने एक्जाम में आते हैं और इनके जितने भी टाइप हैं आज मैं केलियर करा दूँगा तो इस वीडियो को आप पूरा देख आपके सभी टाइप के लिए हो जाएंगे कोई भी कोशन नहीं बचेगा ठीक है तो देखें यहां पर प्रेशना आपका है रूट बारा प्लस रूट बारा प्लस रूट बारा यह इंफिनीटी तक जा रहा है यानकि कोई एक संख्या रिपीट हो रही है बार-बार बार ब kundhant और kundhant देखिय क्या हो सकते हैं गundhant हो सकते हैं दो 12 класс के 12 और बारा के और कुलिशे गundhant हो सकते हैं 12 एक 12 यह भी 12 선jek kundhין गोरøंगे 12 के और के और कुलिश से गundhant Current है ठीक है अब हम्न को किस गundhant कि जरूत है हमके ऐसा गundhant चाहिए जिनके बीच का अंतर एक हो जैसे चार और तीन के बीच का अंतर एक है यहाँ पर देखिए ग्यारे अंतर हो जाएगा बारे और एक का अंतर ग्यारे हो जाएगा इसकी हमें जरुवत नहीं दो और शेका अंतर चार हो जाएगा इसकी भी जरुवत नहीं हमको ऐसा गुड़न खंड चाहिए जिन संक्याओं के बीच का अंतर एक हो इसकी जरुवत है हमें ठीक है तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो गया जब संक्या पिलस प्रेस में रिपीट हो तो गुड़न खंड की बड़ी वाली संक्याओं के आंसर होती है यानि कि चार हमारे प्रेसने का सही जवाब है चार ठीक है गुड़न खंड की बड़ी वाली संक्याओं के हमारा आंसर होती है अगर यही कोशन माइनस में चलता पिलस की जग है माइनस में साइन होता तो फिर गुड़न खंड की छ में 20 बार-बार repeat हो रहा है और संख्या इस बार minus में है root 20 minus root 20 minus root 20 minus यानि कि अभी-भी जो हमने question देखा बिल्कुल वैसा ही है लेकिन इसमें minus चेंद रहा है बार-बार तो मैंने आपको क्या बताया कि यह जो 20 है आपके ऐसे गुणनखन कीजिए जिनके बीच का अंतर एक आ जाए तो मैं गुणनखन करूँगा पांच चौके बीस पांच चौके बीस होता है अब संख्या माइनस में चल रही है तो गुणनखन की छोटी संख्या आंसर हो जाएगी यानि की चार आपको सही जवाब है या अगर प्लस प्लस में चलता तो फिर बड़ी संख्या आंसर हो जाती यानि की पांच आंसर हो जाता फिर तो अच्छे से समझ में आगी यह बात चलिए अब देखते हैं अगला अगला क्वाशन है रूट 19 पलस रूट 19 पलस Raymond 10 पलस में चल रहा है अभी अभी जो क्वाशन देख रहे हैं ये क्वाशन बिल्कुल वैसा ही है लेकिन ये 19 एक ऐसी संख्या है तो उसे कैसे solve करते हैं देखिए 4n plus 1 पूरे को पर root चड़ा दो divided by 2 और plus 1 यह पूरा formula अभी क्या भी note कर लीजे आप अभी क्या भी note कर लीजे ताकि ना भूल जाया है ठीक है अब देखें question खता हम बस 4 into n का मान कितना है 19 ठीक है plus 1 पूरे को पर root और divided by 2 ठीक है और बात में क्या है plus का 1 है यह बात ठीक है चलिए 19 चौक 76 76 में जोर देंगे एक 77 ठीक है तो उपर क्या हो गया 77 पूरे को उपर root लग जाएगा divide में 2 हो जाएगा और यह क्या है last में plus 1 चलिए बस यही आपका answer हुआ आगे बात सभी की समझ में कोई दिकत किसी को बिल्कुल नहीं होगी अच्छा सवाल है जब ऐसी संक्या मिलेगी आपको जिसका good अंखन नहीं बनेगा ऐसा good अंखन नहीं बनेगा जिसका अंतर एक आ जाए तो फिर उसके लिए formula अफटा-फट से note कर लीजे ठीक है चलिए अब देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है रूट सेवन माइनस रूट सेवन माइनस रूट सेवन पिलस में देखा था अभी अब देखेंगे माइनस में लेकिन अगर मैं साथ को देखू तो इसके भी good अंखन नहीं बनेगे जिनका अंतर एक आ जाए साथ के भी नहीं बनेंगे तो जो मैंने formula बताया था आपको याद है 4 and plus 1 पूरे कूपर root divided by 2 ठीक है और यहाँ पर करेंगे minus 1 क्योंकि minus में चल रहा है पिछला question plus में चल रहा था तो plus 1 कर दिया अब minus में है तो minus 1 इतना note करने आप ठीक है 29 कितना 29 पूरे कूपर root लगा दो डिवैड में 2 और यह minus का बन ठीक है बस answer आ गया आ गया आंसर बिर्कुल परिशान मत हुए सभी की समझ में आएगा अच्छे से चलिए समझ में आ गया अब देखेंगे अगला question अगला question है देखें 5 और 6 आपको सेम question लगेंगे 5 और 6 रूट 7 रूट 7 रूट 7 रूट 7 खाली 7 है और यह dot का मतलब है कि multiply का sign होता है ठीक है यहाँ पर root 3 root 3 root 3 फर्क यह है कि यह वाला question infinity तक जा रहा है और यह यहीं पर खतम हो रहा है ठीक है जब यह infinity तक जाएगा तो इसका करने का तरीका लग संक्या चेंज है वरना question देखने में स्रीम लग रहा है ठीक है जब ऐसा question आ जाए वह infinity तक जाए कहां तक infinity तक जाए तो वह swim ही उस संक्या cancer होती है यानि कि साथ ही आप cancer है याद रखना साथ कीजिए कि कोई और होता नौ भी होता और वह infinity तक चलता यहाता ना plus में होता ना minus में यह into में होता तो उस स्वैम संक्या ही उस cancer हो जाती है लेकिन यहां पर यह infinity तक नहीं है तो इसका क्या करेंगे जो 3 दिया गया है आप 3 लिखेंगे तीन लिखेंगे एक, दो, तीन, चार तीन कितनी वार दिया गया है चार वार दिया गया है तो दो की पावर चार कर देंगे ठीक है दो की पावर चार और माइनस वन के लिए अब देखिए माइनस वन हो गया और डिवैड में आ जाओ divide में क्या करेंगे 2 की power 4 यान की ऊपर क्या करेंगे 4 में से minus 1 कर देंगे power में से नीचे नहीं करना यह 3 तो रहेगा ही रहेगा ठीक है 3 तो रहेगा 2 की power 4 command 16 16 में से गटा दो 15 और बटे में 2 की power 4 command 16 बस हो गया answer बस यह आपका answer है जब infinity तक जाएगा तो वो swim है उस संख्या का answer है और जब infinity तक नहीं जाएगा तो यह formula लगाना पड़ेगा ठीक है के लिएर सभी को चलिए आप देखेंगे अगला question अगला question है आपका root plus वो root 4 plus root 4 minus root 4 plus root 4 minus infinite तक जा रहा है 1 बार plus 1 बार minus 1 बार plus 1 बार minus एक बार plus एक बार minus इस तरीके से तो देखें जब sign change होता रहेगा alternative plus minus plus minus संख्या तो same है sign change हो रहा है तो लिख लिए इसके लिए 4 and minus का 3 formula note कर आ रहा हूं लिख लिए डिवाइड बार 2 ठीक है डिवाइड बार 2 अब यहाँ पे एक बात आप हमेसे याद रखना यहाँ पे plus का 1 या minus का 1 ले पहले क्या दे रखा है आपको पहले दे रखा है आपको plus 1 तो यहाँ पे आप plus का 1 ले ले ठीक है यहाँ पे plus का 1 ले लिया अगर यहाँ पे पहले minus का होता ये वाला sign पहले minus का होता तो यहां minus 1 लेते plus का है तो plus 1 ठीक है कर लो भाई 4 n का मान कितना है भाई देखिए n का मान है आपका 4 n का मान कितना है 4 और minus का 3 ठीक है पूरे को उपर root लगाईए बटे में 2 plus 1 4 चोक के 16 16 में से minus कर देगे ये 3 बचे का 13 ये रहे के उपर root लगाईए डिवाइड में 2 plus 1 हो गया आप 5 सर्थ हो गया कि नहीं हो गया के लिए सभी को चलिए अब देखेंगे अगला question अगला प्रश्नी है root 5 minus root plus root 5 minus root 5 plus root 5 minus root 5 plus यानि कि 1 बार minus 1 बार plus 1 बार minus 1 बार plus ऐसे चलना है तो तरीका मैंने आपको बता दिया 4n minus 3 divided by 2 इस पूरे को पर n अगर यहाँ पहले plus था तो हमने पहले plus कर लिया और यहाँ पहले minus है तो यहाँ पहले minus कर लेंगे बस यह करना है ठीक है चलिए 4 into n का मान कितना 5 है minus का 3 पूरे को पर root लगा दो divide में 2 और यह minus कर बन चार पच्चे 20 20 में से घटा दो 3 तो कितना हो जागा 17 divide में 2 उपर root लगा दो minus कर बन ठीक है यह आप कांसर हो गया यह हो गया आप 5 पिल्कूस सही जवाब सभी की समझ में आ गया चलिए अब देखेंगे अगला question अगला question है root में 106 minus root में 32 plus root में 25 minus root में 81 ऐसा question अगर कभी आ जाए तो उस question को हम पीछे से solve करते हैं जैसे में 81 का root दिया गया नए 81 का square root कितना होता भाई 9 होता है 9 होता है अब इस 9 को क्या करेंगे यहाँ minus का sign है तो यहाँ 9 को minus कर देंगे तो 25 में से 9 minus कर दो 16 ठीक है अब 16 बचा ना तो 16 का square root निकालिए 16 का square root 4 हो जाएगा अब यहाँ plus का sign है तो इस 4 को इसमें plus कर दो कितना हो जाएगा 32 में 4 plus करेंगे तो 36 हो जाएगा अब इस 36 ka स्कूरा। शोल करू 156 हो जाएगा। अब कर देंगे। आप 106 में से 6 क्रटेंगे तो 100 बचेगा तो फिर 100 का स्कूरा। रूट्रोट कितनो हो जाएगा? 10. तो इस प्रस्क्रायिका आंसर है आपका 10! उम्मीद करूँगा सभी को प्रश्णा साली से समझ में आगे दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही प्रश्णी कैसे लगे कमेंट करके जरु बताईएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद